हेलो फ्रेंड्स यह मेरा नया कम्प्रेशर मेशीन है दो महीन हो गया मैं काम कर रहा हूं इसका अज दिखाता हूं इसका प्राशिश जो है क्या फैसलिटी है मेंटेनेंस कैसे करे पुरा अज दिखाता हूं वेलकम टो मैं आटिक चैनल यह मैं खरीदा था यह 2000 का सपाश है मैं इसे ओडर कर दिया था लेकिन अच्छा है फ्लैट पेंट के लिए फ्लैट कालर के लिए मैं अभी भी यूज़ कर रहा हूं जो प्राइमर है बेस्टोन है इसका तो यह लिंक मैं दे दिया डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में यह भी खड़िच सकते अप लोग लेकिन इसमें डिटेल काम ना करें फ्लैट काम के लिए बहुत ही अच्छा है इस टाइब का मेशीन मतलब easy to use करी कर सकते ऐसे बैग में डाल के लेके जा सकते दूसरा यह जो मेशीन है इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया था इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में है यह भी Amazon से आप पर्चिश कर सकते इसका भी वीडियो भी आप देख लीजिए एक बार मेरा मैं आई बटन में दे देता हूँ मेरा चैनल को पसंद करते हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब बटन दबा दीजी और साइड में बेल आइकों भी प्रेस कर दीजी तैकि हर वीडियो के नोटिपीकिशन आपका पास पहुँच हो आज जो प्रोजेक्ट दिखाऊंगा प्ली ये पर प्राबलम हा रहा है और कुछ सिखना चाहिए आपको तो कमेंट कीजिए कमेंट सेक्सिन में ठीक है ना तो चलिए स्टार्ट करते हैं दो महीन हो गया ये मैंने एकदम छोटा श्रा ये मेशिन है बहुत ही सिंपल इसका मोटोर जो है हाप और स्पैर का हाप और स्पावर और एर टेंक जो है फिप्टी एमेल का सपस और फिप्टी एमेम का पिश्टन साइज एकदम कोई कम्प्लिकेशन नहीं है सिस्टेम में कोई ऐसा रेगुलेटर ये टेंपरेचर कुछ भी नहीं है मतलब आप आउन करें और काम सुरू करें प्रेशर आटोमेटिकली हो जाता है ऐसे हम लोग क्या करते जैसा आर्टिस्ट है तो हम लोग सोच के काम करते थोड़ा बहुत सोचना पड़ता है काम करते करते तो ओ जो टाइम है उसी टाइम पे बरागान के लिए ये प्रेशर बन जाता है अच्छा प्रेशर है ये देखे बरागान है जो फ्लैट कालर के ल को नया गान लिया और यह हॉस्पाइप देखिए यह अभी 25 फीट का है हापिंच थिकनेस का यह मेसीन का देखिए यहाँ पे सरेप मेंटेनेंस कुछ नहीं है सरेप मोबिल डालना है मोबिल भी आप सोचिए महिना में दो ढकन ठीक है ना इतना ही और कुछ नहीं है एक्चुली यह मेसीन का कोई मेंटेनेंस नहीं है कुछ भी नहीं है आप ऐसे ही चलाते रहिए और मेंटेनेंस भी लोकाल हो जाता है सब पार्ट्स अविलेबल है यह जो स्प्रेगान है यह बड़ा है इसमें फ्लैट जो टोन है इसमें भी एड़्जास्ट्मेंट है लेकिन मैंने इस रेव यूज करता हूँ फ्लैट कलर के लिए और बहुत ही अच्छा प्रिशर है और यह दूसरा एक चोटा गान है चोटा नहीं यह मीडियम गान है इसका भी मैंने लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ आप एमाजोन से ले शकते इसका भी एड़्जास्ट्मेंट बहुत ही अच्छा है इससे आप बड़ा एक तुम फ्लैट भी है और उसके साथ साथ आप एड़्जास्मेंट करके छोटा काम के लिए भी आप यूज कर सकते मतलब 4-5 फीट का आपका आइडल हो मिउरल हो जो भी है तो एक ही गान पर आप सेडिंग हो जाए फ्लैट कालर हो जाए सब कर सकते इसी गान पर मैं सब को सजेस्ट करता हूँ कि आप ज्यादा महेंगा बला मत लीजिए क्योंकि सब ऐसा ही होता है यूज करे रापली यूज करे शस्ता बला गान यूज करके 1200-500 का बीच में और बारा गान 5-700 में भी आ जाता है यूज करे जो भी खराप हो जाए जो भी हो जाए इसको तो फेक दीजिए फिर से नया ले लीजिए मैं मेरा सजेशन है और दो तिन टाइप का दो टाइफ का जो मैंने मेशिन दिखाया वो भी आप लोग करीच सकते लेकिन उसमें क्या लिमिटिशिन है एक मेशिन में आफ फ्लैट काम कर सकते डिटल काम नहीं कर सकते अब दूसर लोकाल मार्केट शे बना कि लिए हम मेड हैं है, लोकाल मैड है। इसमें कोई सिस्टेम नहीं लगा लेकिन, आप लोग लगा सकते। जैसा क्या बोलते, रेगुलेटर सिस्टेम, औो कर शिस्टेम, है न, मीटर। यह सब लगा सकते। लेकिन जितना एसेसरीज सिस्टेम के एड़ करेंगे ने उतना ये कम्प्लिकेशन ज्यादा हो जाएगा, मेंटेनेंस ज्यादा प्रब्लेम हो जाएगा, तो मेरे शाप से नहीं होना चाहिए, ये सिंपल है, एकदम पूरा सिंपल, स्टार्ट करें और यूज करें, कोई खरा लगा के, ठीक है न, ऐसे लेके जाएगा, तो फ्रेंड, देखा मेरे मेसीन, मैं साजेस्ट करूँगा, आप लोग लोकल कोई मेकनिक का पास जाएगे, इस टैप का कॉम्प्रिशर इजीली बन जाएगा, और अपना हिशाब से बनाएगे, टैंक का क्वंटिटी कितना होना चाहिए उस हिसाब से आप बना शकते हैं, और लोकल कोई भी खराब हो जाएगे, कोई भी कुछ भी प्राब्लेम आ जाएगे, आप उसका पास चला जाएगे, और बना के दे सकते हैं, है न? मेरा अटिक चैनल पर जाकर सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दीजिए, और साइड में बेल आइकन में अल नोटिफिकेशन पाने किने, अल नोटिफिकेशन क्लिक कर दीजिए, और अल वीडियोज आप इन्जाएगेजिए मेरा चैनल पर, थैंक यू